दोस्तों, NSE यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के रिजल्ट्स आउट हुए हैं। FY22 के थर्ड क्वार्टर में कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में year on year 50% growth हुई है टू रुपीज़ 13.6 बिलियन। अब नाइन मंथ्स की ग्रोथ देखें तो PAT 50% से इंक्रीज हुआ है टू रुपीज़ 36 बिलियन। ये ग्रोथ का रीज़न माना जा रहा है कंपनी की रेवेन्यू ट्रांजैक्शन में इंक्रीज को। एक साल पहले तक traction in option volume NSE के रेवेन्यूज में मेजर रोल प्ले करता था, जहां से 38% का रेवेन्यू आता था। अब वो 50% तक पहुंच गया है, यानी ऑर्गेनाइजेशन और एफिशिएंटली वर्क कर रही है। अगर NSE का FY22 का कंसोलिडेटेड PAT देखा जाए तो वो रुपीज़ 48 बिलियन एस्टिमेट किया जा रहा है, जो ईयर ऑन ईयर 40% से बढ़ा है with EPS of rupees 96। NSE के शेयर FY22 में उसकी पी रेशो को देखते हुए 32 टू 35 टाइम्स के मल्टीपल्स पर सेल किए जा रहे थे, जबकि BSE का 55 टाइम्स के मल्टीपल पर, यानी NSE का शेयर अभी BSE से कंपैरेटिवली सस्ता मिल रहा है। तो अगर आप NSE के शेयर्स खरीदना चाहते हैं तो आप हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही अगर आप ऐसे और भी लेटेस्ट अपडेट्स जानना चाहते हैं तो हमें बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं।